तो इवर जिले में एक बार फिर सक्री हुए हाईवे के बदमाश निसाने पर हैं अब ट्रक चालक आपको दादें समय हाईवे में बदमाश सक्री हो गए हैं जो सिलसले वार ट्रक चालकों को निशाना बना रहे हैं रात में सोते समय बदमाश ट्रकों में भरा डीजल निकाल ले जाते हैं और रीवा से प्रयागराज को जोड़ने वाला राश्टी राजमा क्रमांग तीस में पिछले कई दिनों से बदमाशों की गैंग ने को राम मचा रखा है रात के समयट होटल वा ढावो के आसपास खड़े होने वाले ट्रकों का डीजल निकाल कर चमपत हो जाते हैं इस गिरों ने पिछले दो दिन में ये दो ट्रकों को निशाना बनाया है और ट्रकों में भरा भारी मात्रा में डीजल निकाल कर चमपत हो गए हैं इस गटना की शिकायत पीडितों ने थाने में दर्च कराई है लेकिन अभी तक गैंक का कुछ भी पता नहीं चल पाया है। सपाई से टेंग की खोल कर उसमें भरा डीजल पार कर दिया जिसकी कीमत 24,600 रुपे बताई जा रही है। कहां से आप चले थे फंकरगर से भिलाई जा रहा है। कित्ते बज़े की घटना है यहां आए आप एक बच्चे एक बज़े आये थे नेक से चावे की दिशे है। कित्ता भराए थे आप। सर जी वो द्यान नहीं दिये थे आया था कुछ। ठीक रिपोर्ट की है थाने में। आपको नाम क्या है? मेरा नाम सुनिल कुमार की वारी है था। पीता का नाम? बंस भोर की वारी निवासी? फुलहा। आज क्या हुआ है आपके गाड़ी में? सर बारा बज़े रात को गाड़ी खड़ी करके गए यहां कंडिक्टर गाड़ी में सो रहा था। सुबह में जब वह जगा टंकी जाके देखा बरस करने जा था टंकी देखा तो धक्कन उक्कन उसका नीचे पड़ा हुआ था। और डीजल बिल्कुल नहीं था। साम को जब मैं आया तो मेरे को बताया है कि अलगता है निकल गया मैं चाभी लगाया गारी में तो बिल्कुल डीजल ही निकल था। कितने तारीकों गाड़ी खड़ी किया थे यहां? साम को बारा बज़े 27 तारीक को रात में था। गाड़ी में कौन था? कन्डिक्टर था। कितने लीटर डीजल चोरी हुआ? धाई सो लीटर यह गाड़ी कहा कि है? धाई सो शक्तित लोगता है। कहां से आप आ रहे थे? मैं रायपूर से आ रहा था। सुल्टान पूर जा रहा था। थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाए हैं? सो नंबर किये थे सो नंबर आई थी बोली थाने जाओ जब थाने गए तो वहां बोले कंप्यूटर आपरेटर नहीं है फाई यार सुबे में आते करना अभी नहीं हो पाएगा। ठीक चलिए दर्वार